श्रीलंका के रास्ट्रोपती, महिंद्रा राजपक्षे की और से माफी मिलने के बाद मौत की सजा पाए पांच भारतिये बच्छुवारों को रिहा कर दिया गया दरसल इन्हें वहां की अदालत ने नशीले पदार्थों की तसकरी के आरोप में मौत की सजा सराई थी और ये सब ही तमिलनाडू के रहने वाले हैं आपको बता दे सजा के फैसले को लेकर तमिलनाडू के कई हिस्सों में विरोध प्रदर्शन हुए थे याद हो कि भारत ने बीते 11 नमंबर को श्रीलंका के सुप्रीन कोर्ट में इस फैसले के खिलाफ अपील दायर की वही इस मुद्दे पर कुछ दिनों पहले प्रदानमत्री मोडी और राजपक्षे के बीच फोन पर बाचीत हुई थी ये मुद्दा दोनों देशों के बीच बेहत भावनात्मत रहा है तमिलनाडू के कई राजनेतिक दल सरकार पर इस मामले को श्रीलंका के सामने गंभीरता से उठाने के लिए दबाव बनाते रहे हैं फिलहाल श्रीलंका के इस कदम के बाद दोनों देशों के रिष्टों में और अधिक मजबूती आएगी नेख लेगे रिष्टों में प्राइब है